अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to Alpine Academy. Chapter number eight, introduction to chemical kinetics, lecture number two. पिछले लेक्चर में हमने INTRODUCTION लिया था इस चैप्टर का और हमने अपनी रेट एक्सप्रेशन और रेट कांस्टेंट्स और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं रेट कांस्टेंट की, उन सबको पढ़ा था। इंशाल्लाह इस लेक्चर में हम उसके कुछ एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स हैं आपकी बुक की, उसको कवर करेंगे। उसके साथ साथ टाइप्स ऑफ रिएक्शंस कितने हैं बेस्ड ऑन reaction velocity, यानी वेलोसिटी रिएक्शंस के ऊपर कितने टाइप के रिएक्शंस होते हैं उनको स्टडी करेंगे, ठीक है। और एक्टिवेशन ऑफ एनर्जी, किसी भी केमिकल रिएक्शन की क्या एक्टिवेशन एनर्जी होती है, एक्टिवेशन एनर्जी होती क्या है, उसको भी देखेंगे। तो अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन आपके पास है राइटिंग रेट एक्सप्रेशन। आपने एक्सप्रेशंस लिखनी है, ठीक है, केमिकल रिएक्शंस को देखते हुए रेट एक्सप्रेशन लिखना है, यानी वेलोसिटीज का एक रिएक्शन है d x upon d t, उसको आपने लिखना है, जो हमने पहले भी अपने प्रीवियस लेक्चर में कवर किया था कि रेट एक्सप्रेशन क्या होता है। सबसे पहले प्रॉब्लम है आपके पास, write rate expression for the following reactions. आपके पास कुछ रिएक्शन है पी सी एल फाइव और जो कि ट्रांसफॉर्म हो रहा है पी सी एल थ्री में और सी एल टू, यानी फास्फोरस पेंटाक्लोराइड जब डिकम्पोज हो रहा है तो फास्फोरस ट्राइक्लोराइड और क्लोरीन में मिल रहा है आपको, ठीक है, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड एंड क्लोरीन। अब सबसे पहले इसका रेट ऑफ रिएक्शन लिखना है। रेट ऑफ रिएक्शन हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स की, तो हम यहाँ पे रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन लिख देंगे और उसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर देंगे रेट ऑफ रिएक्शन के साथ। तो rate of reaction is directly proportional to concentrations, यानी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशंस से। अब प्रोपोर्शनैलिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, अल्फा का साइन लगा देते हैं। उसके अलावा कंसंट्रेशंस को हम ब्रैकेट में लिखते हैं। ये बात आप चैप्टर नंबर सिक्स और चैप्टर नंबर सेवन में बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं और अच्छे से आपको समझ आ गई होगी वो बात कि कंसंट्रेशन हमेशा इन ब्रैकेट्स में लिखी जाती है। ये एक जनरल एक्सप्रेशन है, किसी भी सवाल में इसकी मोलैरिटी या कंसंट्रेशन दी जाएगी तो हम यहाँ पे पी सी एल फाइव की जगह उसकी कंसंट्रेशन को लिखेंगे, ठीक है। रेट ऑफ रिएक्शन को हम d x upon d t से डिनोट करते हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन की जगह क्या आ जाएगा उठ के, d x upon d t, simple है। इसी तरह जब भी प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा तो आपके पास इज इक्वल्स टू आएगा और एक कांस्टेंट आ जाएगा। ये कांस्टेंट हम पहले भी स्टडी कर चुके हैं, ये कांस्टेंट आपके पास रेट कांस्टेंट कहलाता है, ठीक है। और रेट कांस्टेंट आपके पास सिंपली रेशियो होता है किसका, rate of reaction and the concentration of reactants का, ठीक है। अब सिंपली कंसंट्रेशन रिएक्टेंट की आपने एज इट इज इसके आगे लिख दी है, तो ये आपके पास फाइनल इस रिएक्शन की रेट एक्सप्रेशन कहलाएगी, which is d x upon d t is equals to K multiply by initial concentrations of reactant. ठीक है, ये आपके पास रेट एक्सप्रेशन लिखने का तरीका है किसी भी केमिकल रिएक्शन का। इसी तरह आप दूसरा रिएक्शन देख लेते हैं, two N O plus O two. ठीक है, यानी nitrogen oxide, nitrous oxide react कर रहा है ऑक्सीजन के साथ और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बना रहा है, टू एन ओ टू। अब जब ये बना रहा है तो यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ मोल्स अलग अलग है। हमारा पहले रिएक्शन में क्या डिफरेंस था दूसरे रिएक्शन से कि पहले रिएक्शन में नंबर ऑफ मोल्स हर स्पीशी के वन थे। लेट सपोज जैसे अगर मैं इसको रेड से डिनोट करूं कि पी सी एल फाइव के पास भी वन मोल थे, पी सी एल थ्री के पास भी वन मोल थे, सी एल टू के पास भी वन मोल थे। बट यहाँ पे हमारे पास टू एन ओ टू के पास यानी टू एन ओ के पास दो मोल्स हैं, ओ के पास एक ही मोल है और एन ओ टू के पास भी दो मोल्स हैं। ठीक है, अब हमने क्या करना है, हमने रेट एक्सप्रेशन लिखनी है। Rate of reaction is directly proportional to concentrations of reactions. ठीक है, यानी कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा rate of reaction according to rate expression या according to law of mass action. Simply हम रेट ऑफ रिएक्शन की जगह dx upon dt लिख देंगे। ठीक है, तो ये dx upon dt आ गया यहाँ पे, is equals to k। K क्या डिनोट कर रहा है, वही रेट कांस्टेंट। जब भी प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा तो इज इक्वल्स टू के साथ एक कांस्टेंट आके लग जाएगा। ठीक है, ये कांस्टेंट आपके पास रेट कांस्टेंट कहलाएगा। कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स क्या है आपके पास, NO और ऑक्सीजन। अब ये NO के ऊपर जो टू आ रहा है ये आप पहले भी देख चुके हैं, अक्सर ऐसे ही आता है। ये इस वजह से आ रहा है क्योंकि जब भी कंसंट्रेशंस लिखते हैं तो उस कंसंट्रेशंस जिस रिएक्टेंट की है उसके जो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं वो कंसंट्रेशन की पावर बन जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास जो टू एन ओ लिखा हुआ है, ये जो टू है ये सिंपली इस एन ओ की पावर बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे टू लिख दिया जाएगा। अब मैं इसको यहाँ डिनोट करता हूँ, ये जो टू है ये सिंपली उसके नंबर ऑफ मोल्स हैं। तो इसके लिए रेट एक्सप्रेशन थोड़ी डिफरेंट होगी और यहाँ पे रिएक्टेंट दो कंसिडर करे जाएंगे क्योंकि आपके पास रिएक्शन में भी दो ही रिएक्टेंट्स हैं। ठीक है, थर्ड रिएक्शन थोड़ा इंपॉर्टेंट है समझने के लिहाज से। थर्ड रिएक्शन है H two S C O three plus six iodine negative plus four H positive. ठीक है, रिएक्ट कर रहा है, एस ए बना रहा है और आयोडीन और वाटर। ठीक है, ये आपके पास रिएक्शन है, हमने प्रोडक्ट्स को नहीं देखना है क्योंकि रेट एक्सप्रेशन हम सिर्फ रिएक्टेंट्स का लिखते हैं। <clears throat> ठीक है, तो rate expression, rate of reaction कैसे लिखेंगे? Rate of reaction is directly proportional to H two S E O three, यानी रिएक्टेंट तीनों रिएक्टेंट्स के साथ। पहला रिएक्टेंट ये रहा, ब्रैकेट में लिखेंगे इसको। इसी तरह दूसरा रिएक्टेंट है उसको भी ब्रैकेट में लिखेंगे, और इसी तरह तीसरा रिएक्टेंट है उसको भी ब्रैकेट में लिखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अब हमें ये पता है कि rate of reaction directly proportional है किसके, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के, तो प्रोपोर्शनैलिटी का साइन भी आ जाएगा। ठीक है, अब ये प्रोपोर्शनैलिटी का साइन जब हटेगा हटेगा तो एक कांस्टेंट आके लगेगा। सिंपली वही कांस्टेंट यहाँ पे भी लगा जो हर किसी के साथ लग रहा है, इसको हम रेट कांस्टेंट बोलते आ रहे हैं। ठीक है, और आगे भी यही बोलेंगे। रेट ऑफ रिएक्शन आपके पास dx upon D T से भी डिनोट इसको करते हैं अक्सर, और अक्सर पेपर में ये dx upon dt से ही लिखा जाता है। ठीक है, कंसंट्रेशंस एज it is लिखी रहेंगी। ठीक है, अब क्या होगा, जो नंबर ऑफ मोल्स होंगे कंसंट्रेशंस ऑफ रिएक्ट मतलब रिएक्टेंट की जो नंबर ऑफ मोल्स होंगे वो डायरेक्ट कंसंट्रेशंस की पावर बन जाएंगे, जैसे आयोडीन और H है। ठीक है, ये जो सिक्स आ रहा है ये सिक्स नंबर ऑफ मोल्स हैं किसके लिए, इस आयोडीन के लिए। ठीक है, इसी तरह ये जो H है ये नंबर ऑफ मोल्स हैं किसके, इस पॉजिटिव H positive के। तो सिंपली यहाँ पे इनकी कंसंट्रेशंस के ऊपर ये नंबर ऑफ मोल्स आके लग जाएंगे, जो कि हम पहले ही ऑलरेडी बहुत दफ़ा ऐसा कर चुके हैं। ठीक है, फिर भी अगर किसी को नहीं समझ आया तो आप हमसे फिर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, प्रॉब्लम नंबर टू है significance of plus and minus signs. ठीक है, ये आपके पास एग्जाम्पल है, माइनस साइन और प्लस साइन कब और कहाँ यूज होगा। Problem for a chemical reaction A is directly converted to B, the rate of reaction is denoted by d A upon d T और d B upon d T. अच्छा, आपके पास एक रिएक्शन है, ठीक है, ये रिएक्शन है ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी सॉरी ए रिएक्ट हो रहा है और कन्वर्ट हो रहा है किस में, बी में। ठीक है, एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन है, ये इमेजिन रिएक्शन है। अब इसमें हम ये लिख रहे हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन ए का, ठीक है, यानी ए का जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो क्या है, डिक्रीज हो रहा है। डिक्रीज मींस नेगेटिव में जा रहा है। ठीक है, इसी तरह रेट ऑफ रिएक्शन बी के लिए वो क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, वो पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, यानी वो इंक्रीज हो रहा है। State the significance of plus and minus sign, हमें प्लस और माइनस साइंस के बारे में बताना है। Minus d A upon d T ये बता रहा है कि rate of reaction in terms of decrease in concentration of A, of reactant A. ठीक है, यानी minus d A upon d T मतलब ये है कि आपकी जो रिएक्टेंट है उसकी कंसंट्रेशन में कमी आ रही है वक्त के साथ साथ। ठीक है, वक्त के साथ साथ मैंने क्यों बोला है, क्योंकि rate of reaction is Depend on time, ठीक है, यानी कोई भी रिएक्शन हो रहा है तो वो वक्त के साथ हो रहा है। इसी तरह रिएक्टेंट में कमी आ रही है तो वक्त के साथ कमी आ रही है कि कुछ टाइम बाद उसकी रिएक्शन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में डिक्रीजिंग आई है, यानी उसकी कंसंट्रेशन या उसकी उसकी अमाउंट कम हुई है वक्त के साथ, ठीक है। तो represent the rate of reaction in terms of decrease in concentration of A, ठीक है, यानी ए की कंसंट्रेशन में कमी आ रही है। इसी तरह dB upon dt represent the rate of reaction in terms of increase in concentration of product B. Plus dB upon dB dt क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जैसी जैसी वक्त गुजरता जा रहा है आपकी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन साथ साथ बढ़ रही है, ठीक है, increase in concentration of product B, ठीक है। क्लियर है ये वाली प्रॉब्लम। अब ये प्रॉब्लम बहुत इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी ए बी की जगह यहाँ पे आपके पास कुछ भी हो सकता है। अगर हम प्रीवियस वाले रिएक्शंस की बात करें, जैसे पी सी एल फाइव था, पी सी एल थ्री और सी एल टू था प्रीवियस रिएक्शन, तो उसमें आप minus D P C L five upon D T लिख सकते थे, और इसी तरह plus D P C L three upon D T plus D C L two upon D T ये भी लिख सकते थे उसके लिए, ठीक है। एक जनरल मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है, इतना कोई इसको डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने की ज़रूरत है कि माइनस डी ए और माइनस प्लस डी बी का क्या फ़र्क है। माइनस डी ए यानी कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट डिक्रीज होगी वक्त के साथ साथ, minus D B sorry plus D B concentration वक्त के साथ साथ बढ़ेगी प्रोडक्ट की, ठीक है। ओके, इस सवाल में आपके पास है एग्जाम्पल नंबर थ्री आपकी बुक की है, calculating rate of disappearance. Rate of disappearance का मतलब यह है कि आपके पास कितना मतलब रिएक्टेंट डिसअपेयर हो गया है, ठीक है, गायब हो गया है, गायब मींस प्रोडक्ट में कितना कन्वर्ट हो गया है। तो प्रॉब्लम यह है for a chemical reaction C two H two plus two H two यानी इथाइन जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट होगा तो इथेन बनेगा, ठीक है। और सवाल क्या है, the rate of appearance of C two H six यानी इथाइन इथेन की जो अपेयरेंस यानी जितना इथेन बन रहा है वो कितना है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है, ठीक है, mole per D M cube dot second. What is the rate of disappearance of C two H two and H two, यानी इथाइन और H2 का रेट ऑफ डिसअपेयरेंस कितना है, यानी कितना वो कंज्यूम हो गए तब जाके आपके पास zero point two five moles of C two H six बना है। सॉल्यूशन क्या होगा, अब इनके नंबर ऑफ मोल्स से हमें कंसिडर करना होगा। नंबर ऑफ मोल्स हम देखेंगे कि आपके पास one mole of C two H six है, ठीक है, one mole of C two H six, ठीक है, कितने में से बन रहा है, one mole of C two H two and two moles of H two O, H two यानी, ठीक है, यानी एच टू के कितने मोल्स हैं, टू हैं, और सी टू एच टू के कितने मोल्स हैं, एक मोल है।
ठीक है, तो सिंपली आप क्या करें, rate of disappearance C two H two का कैसे निकलेगा, क्योंकि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स सेम है, तो जितना 0.25 C2H6 बन रहा है उतना ही 0.25 C2H2 disappear होगा रिएक्शन में से। ठीक है, इसी तरह H2 को अगर हम देखें तो जितना आपके पास C2H6 बन रहा है उसका डबल आपके पास H2 consume होगा। कैसे? क्योंकि जब C2H2 एक मोल मिल रहा है तो उसके लिए दो मोल ऑफ हाइड्रोजन रिक्वायर्ड हैं, तब जाके वो ईथेन बना सकता है। मतलब ये है कि C2H2 को दो मोल्स ऑफ H2 required हैं, तब जाके one mole of C2H6 बनेगा। ठीक है, तो इसका मतलब टू मोल्स मीन्स कि 0.25 आपके पास C2H6 बना है तो 0.25 मल्टीप्लाई बाय 2 आपके पास हाइड्रोजन डिसअपेयर हुए होंगे उस रिएक्शन में जब 0.25 बना है। ठीक है, इसको दूसरी एग्जांपल से भी देख सकते हैं, जैसे 0.5 मोल पर dm cube C2H6 बना, अब 0.25 नहीं बना। ठीक है, मैं एक दूसरे तरीके से समझाता हूँ इस चीज़ को कि 0.5 आपके पास मोल पर dm cube पर सेकेंड C2H6 बन रहा है। ठीक है, तो आपके पास C2H2 में से फिर कितने जाएंगे, 0.5 जाएंगे। ठीक है, क्योंकि जितने 0.5 आपके पास C2H6 बन रहे हैं उतने ही 0.5 आपके पास डिसअपेयर होंगे C2H2 में से। ठीक है, इसमें से तो H2 में से कितने अपेयर डिसअपेयर होंगे फिर 0.5 मल्टीप्लाई बाय 2 यानी 1 मोल पर dm cube H2 में से जाएंगे। ठीक है, तो ये सिर्फ यहाँ पे मोल्स हमने कैलकुलेट करना होता है कि कितना डिसअपेयर हुआ है और कितना अपेयर हो गया है प्रोडक्ट हमारा। अब आपके पास एग्जाम्पल नंबर फोर है, कैलकुलेटिंग रेट कांस्टेंट। हम रेट कांस्टेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं किसी भी रिएक्शन का। ठीक है, तो आपके पास सवाल है, for a chemical reaction A plus B reacts together to form A B. ठीक है, आपके पास रिएक्टेंट है ए और बी, जब ये रिएक्ट कर रहे हैं तो आपके पास एक प्रोडक्ट बन रहा है A B. Calculate rate constant when a initial concentration of both the reactant is 0.1 mole per dm cube each and rate of reaction is 3.02 exponent minus 4 moles per dm cube dot second. ठीक है, इस सवाल में आपके पास डेटा क्या बनेगा, डेटा ये बनेगा कि आपके पास इनिशियल कंसंट्रेशंस कितनी दी हुई हैं रिएक्टेंट की, 0.1। ठीक है, दोनों रिएक्टेंट्स की हैं, कितनी हैं, 0.1 मोल पर dm cube. ठीक है, इसी तरह आपके पास रेट ऑफ रिएक्शन कितना है इस रिएक्शन का, वो है 3.02 exponent minus four mole per dm cube dot second. ये आपके पास इसका रेट ऑफ रिएक्शन आ गया। पहले पार्ट में आपने कैलकुलेट करना है rate constant when initial concentration of reactant is 0.1 mole per dm cube and the rate of reaction is 3.02 exponent minus 4 mole per dm cube.
सिंपली हम इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। Solution for this reaction, rate of reaction is directly proportional to A and B. ठीक है, तो dx upon dt हमें ये पता है कि रेट ऑफ रिएक्शन को हम किससे डिनोट करते हैं, dx upon dt के। जब भी फिर प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा तो आके k लग जाएगा। ठीक है, तो dx upon dt is equals to k आ गया। और आपके पास सिंपली यहाँ पे कंसंट्रेशंस किसकी आएंगी, रिएक्टेंट्स की। रिएक्टेंट क्या है, A है और B है। dx upon dt यानी रेट ऑफ रिएक्शन आपके पास सवाल में गिवन है 3.02 एक्सपोनेंट माइनस फोर। ठीक है, जो हम सिंपल यहाँ पे अपने यूनिट के साथ उसको लिख देंगे। यूनिट कन्वर्जन भी हम इसी न्यूमेरिकल्स में साथ साथ करेंगे। ठीक है, इसी तरह आपके पास k हमने कैलकुलेट करना है तो is equals to k as it is लिखेंगे। 0.1 मोल पर dm cube A की कंसंट्रेशन, फिर B की कंसंट्रेशन 0.1 मोल पर dm cube. तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली K को अलग कर लेंगे, सेपरेट कर लेंगे, किससे, कंसंट्रेशन से, और रेट ऑफ रिएक्शन से कंसंट्रेशन को डिवाइड करवा देंगे। ठीक है, अब यूनिट्स को अगर हम देखें तो सिंपली आपके पास यूनिट वन मोल इस मोल से कैंसिल आउट हो गए और वन डी एम क्यूब इस डी एम क्यूब से कैंसिल आउट हो गए। ठीक है, अब नीचे वाला मोल ऊपर जाएगा तो नेगेटिव में हो जाएगा, तो इसलिए हम उसको नीचे ही रहने देंगे और ये जो ये सेकंड है ये आपके पास डायरेक्ट नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, अब ये पहले भी बहुत दफ़ा कर चुके हैं, ये सिंपल मैथमेटिक्स है, ये बेसिक मैथ है, ये मैट्रिक क्लास में बच्चे को सिखाई जाती है, तो इस पर अगर ये नहीं समझ आ सकती तो आप किसी और वीडियो में ज़रूर इसको समझें। ठीक है, ये चीज़ मैं नहीं आपको समझाने वाला। बहरहाल 3.02 एक्सपोनेंट माइनस फोर है। ठीक है, ये चीज़ डिवाइड हो रही है 0.1 से और इस 0.1 से, जब ये डिवाइड होगी तो टोटल आपके पास 3.02 एक्सपोनेंट माइनस टू आंसर आ जाएगा। ठीक है, यूनिट्स को आप ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर एक डी एम थ्री बच रहा है, कैसे बच रहा है, ऊपर वाला डी एम थ्री तो कट गया, ये जो डी एम थ्री ये नीचे है तो ये राउंड ऑफ होके ऊपर चला जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ आ जाएगा। इसी तरह मोल एज it is अपनी जगह रहा और ये सेकंड है वो ये नीचे की तरफ मोल के पास आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपके पास यूनिट आ गई और रेट कांस्टेंट आपके पास ये निकल के आया। अब सवाल में बोल रहे हैं कि रेट कांस्टेंट बी पार्ट क्या है, rate constant if initial concentration of A और बी इज डबल्ड। इसका मतलब ये है कि आपके पास जो कंसंट्रेशंस हैं ए और बी की, उसको अगर हम डबल कर दें, डबल मींस कि कंसंट्रेशन ऑफ ए 0.1 है और बी भी 0.1 है, <clears throat> तो आपके पास कंसंट्रेशन किसकी डबल हो जाएगी, बी की। अच्छा, सवाल में बोला है कि if the initial concentration of A और बी इज डबल, यानी या तो ए की डबल कर लें या फिर बी की डबल कर लें। ए की हमने 0.1 रखी, बी की हमने 0.1 मल्टीप्लाई बाय 2 यानी 0.2 रख ली।
Since concentration of B is double, यानी जब कंसंट्रेशन बी डबल हो गई है the rate will also become double. ठीक है, जब ही भी कंसंट्रेशन डबल की जाएगी रेट भी हमेशा डबल होगा। ये बात याद रखनी है आपने कि जब भी हम किसी भी एक रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन को बढ़ाएंगे, जितना हम बढ़ाएंगे उतना ही रेट बढ़ेगा। ठीक है, ये दो स्टेप्स हैं यहाँ पे मैं क्रिएट कर देता हूँ रेट के लिए। ये रेट है, ये कंसंट्रेशन है। ठीक है, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये रेट है, ये कंसंट्रेशन है। जितना हम कंसंट्रेशन बढ़ाएंगे उतना ही रेट भी बढ़ेगा। ठीक है, कौन सी रिएक्शंस के लिए, कौन से रिएक्शन के लिए हो रही है? सिंपल लीनियर लीनियर रिएक्शन को मैं ऐसे ही एक आपको याद करवाने के लिए बताना चाह रहा हूँ कि लीनियर रिएक्शन आप ऐसे याद रख लें कि जिसमें रिएक्टेंट के ऊपर स्क्वायर ना आए। ठीक है, जैसे यहाँ ये जो ए और बी लिखा हुआ है, सिंपली इस जगह स्क्वायर नहीं आए। ठीक है, अगर यहाँ स्क्वायर आ जाता है तो अगर आप कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो रेट आपका चार गुना बढ़ता है फिर स्क्वायर वाली कंडीशन में। ठीक है, नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि रेट डबल कर रहे हैं तो कंसंट्रेशन भी डबल होगी। इसी तरह अगर कंसंट्रेशन डबल हो रही है तो रेट भी आपके पास ऑन the spot double हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपली अब रेट आपके पास कितना हो जाएगा, six point zero four exponent minus four, ये आपके पास रेट आ जाएगा। अब सवाल में पूछा जा रहा है कैलकुलेट करना है रेट कांस्टेंट जब कंसंट्रेशन किसी की भी डबल करते हैं, या तो ए की या फिर बी की। तो कंसंट्रेशन डबल करने से क्या हुआ, रेट भी डबल हो गया। हम यहाँ पे सिंपली वो फॉर्मूला लगाएंगे, rate of reaction is directly proportional to concentration of A and B, और जब कंसंट्रेशन प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा तो सिंपली यहाँ पे के आके लग जाएगा। तो rate is equals to K A into B. ठीक है, अब यहाँ पे आपके पास सिंपल रेट की जगह वो रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे हम, के एज इट इज रखा और ए और बी को हमने यहाँ पे उनकी कंसंट्रेशंस को विद यूनिट्स लिख दिया। मोल फिर से इस मोल से कैंसिल होगा, डी एम क्यूब इस डी एम क्यूब से कैंसिल हो जाएगा और सेकंड नीचे चला जाएगा, डी एम क्यूब ऊपर रह जाएगा और मोल भी नीचे रह जाएगा। तो यूनिट ये आ गए और आपके पास जो रेट कांस्टेंट है वो कैसे आएगा, वो सिंपली आपके पास six point zero four exponent minus four rate of reaction को डिवाइड करके आएगा किससे, जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट टू से, तो आपके पास three point zero two exponent minus four आ गया। ठीक है, ये जो रेट कांस्टेंट आया है ये वही रेट कांस्टेंट है जो पहले पार्ट में आया था। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर हम कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं, डिक्रीज करते हैं, तो रेट कांस्टेंट के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, ये बात याद रखिएगा कि कंसंट्रेशंस को बढ़ाने से, कम करने से रेट कांस्टेंट के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर है? Okay, types of reaction based on reaction velocity.
इस टॉपिक में हम डिफरेंट टाइप्स के रिएक्शंस पढ़ेंगे कि कितने टाइप के रिएक्शन होते हैं, फास्ट रिएक्शन, स्लो रिएक्शन और मॉडरेट रिएक्शन। तो वन बाय वन हम उनको गो थ्रू करते हैं। सबसे पहले फास्ट रिएक्शंस को देख लेते हैं। फास्ट रिएक्शंस में मतलब ये होता है कि आपके पास रिएक्टेंट इतनी जल्दी रिएक्ट करता है कि प्रोडक्ट फ़ौरन से मिल जाता है आपको, ठीक है। यानी आपकी नैनो सेकंड्स या माइक्रो सेकंड्स में ये रिएक्शन होते हैं जिस पे प्रोडक्ट आपको फ़ौरन से मिल जाता है। Reaction which are completed in a very short interval of time is called fast reaction. यानी ऐसे रिएक्शन जिनको कंप्लीट होने के लिए बहुत ही कम वक्त लगे उन रिएक्शंस को फास्ट रिएक्शन बोला जाता है, ठीक है। Usually reactions of ionic compounds which involves oppositely charged ion in aqueous mediums are fast. इसका मतलब यह है कि जो जितने भी आयनिक कंपाउंड्स होते हैं वो अपोजिटली चार्ज आयंस के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है, एक्वस मीडियम में बहुत तेज़ी से रिएक्ट करते हैं। जैसे सॉल्ट ले लें आप, ठीक है, सॉल्ट आपके पास आयनिक कंपाउंड है, ठीक है। तो जितने भी जैसे फास्ट रिएक्शंस हैं वो डायरेक्ट आपके पास बहुत जल्दी रिएक्ट होते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जैसे सॉल्ट की एग्जांपल मैं दे रहा था आपको कि NaCl है, अगर हम उसको पानी में जैसे ही डिसॉल्व करते हैं फ़ौरन से रिएक्ट कर जाता है एक्वस सॉल्यूशन में अपने ही अपोजिटली चार्ज आयन के साथ, <clears throat> ठीक है। It is impossible to determine rates of such reaction. ऐसे रिएक्शंस का रेट कैलकुलेट करना बहुत ही मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन सी बात है कि आप उसका रेट कैलकुलेट कर सकें। रेट मीन्स कि ये कितनी देर में, ये मतलब एग्जैक्ट टाइम आपको नहीं पता चल सकता, यानी कितनी देर में ये रिएक्शन होगा ये आप नहीं पता लगा सकते। <clears throat> Such reactions are very fast and these are completed in fraction of a seconds and in order of 10 exponent minus 6 second, यानी माइक्रो सेकंड्स में ये रिएक्शन हो रहे होते हैं, ठीक है। और these reactions have low activation energy. इसमें आपने ये बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है, these reactions MCQ से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट है, हैव लो एक्टिवेशन एनर्जी, यानी फास्ट रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी कम होती है, ठीक है। अब ये क्या होती है हम इसको आगे देखेंगे कि एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है। <clears throat> सबसे पहले एग्जांपल्स देख लेते हैं। AgNO3 plus NaCl react करेगा तो AgCl बनेगा और NaNO3 बनेगा, ठीक है। AgNO3 आपके पास सॉल्वेंट है और NaCl आपके पास सॉल्यूट है। जब ये रिएक्ट करेगा तो फौरन से ये रिएक्शन होगा और आपके पास AgCl और NaNO3 बन जाते हैं। <clears throat> अब आपके पास स्लो रिएक्शंस आ जाते हैं। अब फास्ट रिएक्शंस में आपके पास सिंपली एसिड बेस्ड रिएक्शंस भी होते हैं, जैसे न्यूट्रलाइजेशन हो जाती है, उसकी एग्जांपल भी आप दे सकते हैं। जैसे HCl और NaOH या KOH के साथ रिएक्ट करवा दें तो सिंपली आपके पास NaCl और वाटर बन सकता है या KCl और वाटर बन सकता है। तो ये आपके पास न्यूट्रलाइजेशन का रिएक्शन भी फास्ट रिएक्शन में आता है।
Slow reaction, those reaction which proceed at very low speed and take speed and take very long time for completion are called slow reaction. ऐसे रिएक्शन जो बहुत ही स्लो स्पीड रखते हैं और बहुत ही टाइम के बाद जाके कंप्लीट होते हैं, उन रिएक्शंस को स्लो रिएक्शंस कहते हैं। ठीक है, it is difficult to determine the velocity of such reaction. ऐसे रिएक्शंस की वेलोसिटी को डिटरमाइन करना भी मुश्किल होता है क्योंकि आप उनकी वेलोसिटी ही नहीं समझ पा रहे होते कि कितनी सी बहुत ही मिनिमम स्पीड होती है, यानी उनकी स्पीड बहुत ही हल्की होती है कि आपको आप कैलकुलेट ही नहीं कर सकते। जैसे सिंपली आप जंग लगना है, ठीक है, किसी भी चीज़ को आप जंग लगने को कह सकते हैं कि कितनी देर में उसमें जंग लगा, ये आपको नहीं पता चल सकता। ठीक है, ये तो पता चल सकता है कि कितने दिन में जंग लग गया, लेकिन ये नहीं पता चल सकता कि उस जंग लगने की जो स्पीड है, यानी आयरन पे जो जंग लग रहा है उसकी स्पीड जो है वो कितनी थी उस टाइम पे। ठीक है, rusting of iron, formation of diamond from carbon in earth crust, यानी नीचे ज़मीन के टुकड़ों में हीरो का बन जाना, ये भी बहुत ही slow reaction. Radioactive decay of element, element कब जो कहते हैं रेडियो एक्टिविटी प्रोड्यूस करता है, ये स्लो रिएक्शंस हैं आपके पास सारे। और इसके अलावा इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होगा कि इन रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी भी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, जैसे फास्ट रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी लो होती है तो स्लो रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी बहुत हाई होती है। मॉडरेट रिएक्शंस आपके पास वो रिएक्शंस होते हैं, such reactions which are completed in a measurable time interval, यानी ऐसे रिएक्शन जो एक मेजर टाइम इंटरवल में हो जाएं, उन रिएक्शंस को आप मॉडरेट रिएक्शंस बोलते हैं। ठीक है, they have limited speed and are completed at the most in few hours. ये इनकी एक लिमिटेड स्पीड होती है कि हमें या किसी भी साइंटिस्ट को ये वो इजीली कैलकुलेट कर सकता है, उसको पता होता है कि कितनी देर में उसने ये इस मतलब रिएक्शन यानी कितनी देर में रिएक्शन हो जाएगा। It is possible to determine the rate of such reaction, यानी ऐसे <clears throat> रिएक्शंस का रेट कैलकुलेट करना बहुत मुमकिन सी बात है। All the organic reactions are moderate reaction, जितने भी ऑर्गेनिक रिएक्शंस होते हैं वो सारे मॉडरेट रिएक्शंस होते हैं। जैसे इसकी एग्जांपल में आपके पास सी एच थ्री ग्लूकोज है, ठीक है, सॉरी ग्लूकोज नहीं है, ये आपके पास सक्रोज है जो कि रिएक्ट कर रहा है वाटर के साथ और बन रहा है आपके पास फ्रक्टोज और ग्लूकोज। ठीक है, C six H twelve O six plus C six H twelve O six. इसी तरह C H three C O O H ester formation हो रही है यहाँ पे, एस्टरिफिकेशन का ये रिएक्शन है, सेकेंड ईयर की बुक में ये रिएक्शन आपको मिलेगा। बहरहाल एस्टरिफिकेशन आपके पास एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आपके पास एसिटिक एसिड और इथाइल अल्कोहल रिएक्ट करता है और आपके पास ईस्टर बना के देता है। तो यहाँ पे C H three C O O H आपके पास एसिटिक एसिड है, ये एसिटिक एसिड का फॉर्मूला है, और C two H five O H ये इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला है। चैप्टर नंबर वन में हम सॉरी चैप्टर नंबर सिक्स में हमने ये रिएक्शन बहुत ही देखा है। ठीक है, acetic acid plus ethyl alcohol react together to form ester and water, ये रिएक्शन हमने बहुत देखा है चैप्टर नंबर सिक्स में।
ठीक है, ये याद हो गया होगा आपको। बहरहाल ये रिएक्शन आपके पास मॉडरेट रिएक्शन है। जितने भी ऑर्गेनिक रिएक्शंस होते हैं वो सारे आपके पास मॉडरेट रिएक्शंस होते हैं, क्योंकि उनकी स्पीड आप इजीली मेजर कर सकते हैं। ठीक है, अब इन ऐसे कौन सा प्रोसेस है जो स्लो है, फास्ट है, इसमें हम कैसे देख सकते हैं? अगर हम फिगर नंबर टू की बात करें तो ये फायरवर्क्स है। ठीक है, फायरवर्क्स की एग्जांपल है, पटाखे हैं, पटाखे फ़ौरन से फटते हैं। ठीक है, फ़ौरन से फटने का मतलब ये है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब वो पटाखा जाके फट गया। ठीक है, यानी नैनो सेकंड्स या माइक्रो सेकंड्स में वो पटाखा फट जाएगा तो आपको पता नहीं चलेगा। पटाखा फटने का ये मतलब नहीं है कि आपने फायर किया और वो आसमान पे जाके फटा तो आपने कैलकुलेट कर लिया, भाई मैंने तो टाइम कैलकुलेट कर लिया इसका, ये तो तीन सेकंड में ऊपर पे है और फटा है, तो ये फटने का टाइम नहीं है। ठीक है, ये तो उसकी पोजीशन है कि वो उस जगह पे जाके पहुंच गया। ठीक है, फटने का टाइम ये है कि उसने कितनी देर में ये आपको इंजॉयमेंट क्रिएट करके दे दी, एंटरटेनमेंट क्रिएट करके दे दी, ये जो फटा है डिफरेंट कलर्स में ये प्रोवाइड करके दे दिया उसने, कितनी सेकंड्स में, ये आपने कैलकुलेट कर लिया तो आपने फास्ट रिएक्शन का रेट कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, तो ये कैलकुलेट करना नामुमकिन सी बात है, बहुत मुश्किल है। दूसरी चीज़ आपके पास क्या है, सिंपली आग लगना है। तो ये आग लगना भी जो है कहते हैं फास्ट रिएक्शंस में नहीं आता। और इसी तरह स्लो रिएक्शंस कौन कौन से हैं? स्लो रिएक्शंस आपके पास एक तो सिक्स है, जंग लग जाना, ठीक है, कुकिंग, बेक, केक का बेक होना, और आपके पास फाइव है, ये भी आपके पास स्लो रिएक्शन है, ठीक है। और कुछ इसमें आपके पास जो एट है बॉइलिंग ऑफ वाटर, ये भी आपके पास थोड़ा स्लो रिएक्शन, यानी इसके फ्लेम इतना हल्का रखते हैं आपको पता भी नहीं चलेगा कितने टाइम में जाके ये आ, मतलब रिएक्ट हो रहा होगा। नंबर वन फंगस यानी ख़राब हो जाना फ्रूट्स का, तो ये मॉडरेट रिएक्शन है, आपको पता है एक दो घंटे में ख़राब हो जाएंगे। और आइस लॉलीज़ हैं, इनको फ्रीज़ करना, कितनी देर में फ्रीज़ होंगी, कितनी देर में मेल्ट होंगी, ये भी आपको पता है। चॉकलेट है, ये भी आपके पास मॉडरेट रिएक्शन है, इसमें क्या क्या चेंजेस आ सकती हैं तो ये आपको टाइम के साथ पता लग सकता है। अब आपके पास एक नया टॉपिक आ जाता है एनर्जी एक्टिवेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आप अक्सर एप्टीट्यूड टेस्ट में एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्सेस से भी पूछा जाता है, तो ये इसका दूसरा नाम एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्सेस आयंस भी है। तो सिंपली एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन का मतलब क्या है, अगर हम इस के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करें तो एक्टिवेशन एनर्जी क्यों यूज़ किया जाती है टर्म डिफरेंट रिएक्शंस में, तो सिंपली ये है कि जितने भी रिएक्शन होते हैं उसमें मॉलिक्यूल्स रिएक्टेंट के एक दूसरे से कोलाइड करते हैं। ठीक है, जब वो कोलाइड करते हैं तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो कोलाइड कर गए तो प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, उसका ये मतलब है कि वो कोलाइड कर रहे हैं तो एक ऐसी पर्टिकुलर एनर्जी तक पहुंचेंगे, जब वो कोलाइड करते करते एक ऐसी एनर्जी के पास पहुंचेंगे कि उसके बाद जो एनर्जी बढ़ेगी तो वो डायरेक्ट प्रोडक्ट बन जाएगा। यानी यानी for a chemical reaction the reacting molecules collide with each other and after collision if their energy is increase such that they can reach their transition activated state then they are able to form product. ठीक है, इस पैराग्राफ का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब ये है, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। अगर हम इसको समझने की कोशिश करें तो ये है कि जितने भी रिएक्टेंट्स हैं वो आपस में एक दूसरे से जब कोलाइड करते हैं तो कुछ कोलिजन्स ऐसे होते हैं जिनकी वजह से प्रोडक्ट बनता है। यानी कुछ मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से इतनी फोर्सफुली और इतने ही एक्यूरेट परफेक्टली टकराते हैं जिससे एनर्जी उनकी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो एक्टिवेशन एनर्जी को भी क्रॉस कर जाती है और आपका प्रोडक्ट डायरेक्टली प्रोडक्ट बन जाता है, यानी आपके मॉलिक्यूल्स डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, अब एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है? The minimum amount of energy required for a reactant to reach to an excited state और एक्टिवेटेड स्टेट और ट्रांजिशन स्टेट। तीन नाम है इसके, एक्साइटेड स्टेट, एक्टिवेटेड स्टेट और ट्रांजिशन स्टेट। ये वो स्टेट है। ठीक है, ठीक है, इज कॉल्ड एनर्जी एक्टिवेशन, यानी एक ऐसी स्टेट पे पहुंच जाएं जहां पे आपके पास प्रोडक्ट बन जाए, यानी उस स्टेट को आप बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। यानी कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है रिएक्टेंट को कि वो एक्साइटेड स्टेट पे पहुंच जाए, एक्टिवेशन एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। ठीक है, for a chemical reaction the reactant molecules collide with each other. अब मैं इस पैराग्राफ का मतलब आपको सही से समझाता हूँ कि फॉर अ केमिकल, किसी भी केमिकल रिएक्शन में जब मॉलिक्यूल्स रिएक्ट करते हैं, कोलाइड करते हैं एक दूसरे के साथ, तो आफ्टर कोलिजन क्या होता है, उनकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ना शुरू हो जाती है। ठीक है, एवरेज इंटरनल काइनेटिक एनर्जी या इंटरनल एनर्जी बढ़ना शुरू हो जाती है और वो एक वक्त ऐसा आता है कि वो ट्रांजिशन स्टेट तक यानी एक्टिवेटेड स्टेट तक पहुंच जाती है। उसके बाद जब वो कोलाइड करते हैं तो आपके पास प्रोडक्ट बनना शुरू हो जाता है। Every reaction has its own energy of activation. हर रिएक्शन यानी हर केमिकल रिएक्शन की अपनी एक्टिवेशन एनर्जी होती है। ठीक है, a reaction with low activation energy take place at low temperature. ऐसा रिएक्शन जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी लो होती है, ठीक है, यानी <clears throat> जिन रिएक्शंस की लो एक्टिवेशन एनर्जी है, कम एक्टिवेशन एनर्जी है, वो लो टेम्परेचर पे होते हैं। यानी ऐसे रिएक्शन जिनकी हाई हाई एक्टिवेशन एनर्जी होती है वो हाई टेम्परेचर के ऊपर हो रहे होते हैं। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि the speed of a reaction depends upon the activation energy of molecule. यानी रिएक्शन की स्पीड किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, एक्टिवेशन एनर्जी के ऊपर। The reaction which have low value of activation energy are fast reaction. ऐसे रिएक्शंस जिनकी एक्टिवेशन एनर्जी कम होती है वो फास्ट रिएक्शंस कहलाते हैं, ठीक है। इसी तरह उसका अपोजिट हो जाएगा कि ऐसे रिएक्शन जिनकी एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है वो स्लो रिएक्शंस कहलाते हैं। थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होती है? <clears throat> The energy at transition state of a reactant is called threshold energy, or the energy possessed by a reacting molecules when they are in activated state is called threshold energy. दो बातें हैं। The energy at transition state of a reactant, transition state कौन सी स्टेट है? बिल्कुल टॉप मोस्ट स्टेट, ठीक है। यहाँ जो ये शो हो रही है आपके पास ट्रांजिशन स्टेट है जो यहाँ पे, ठीक है। इस स्टेट को आप थ्रेशोल्ड एनर्जी भी कहते हैं, मतलब यहाँ की स्टेट पे जो मॉलिक्यूल्स की एनर्जी होती है उसको हम थ्रेशोल्ड एनर्जी कहते हैं, ठीक है। <clears throat> अब थ्रेशोल्ड एनर्जी का फॉर्मूला कैसे निकलेगा? Internal energy plus activation energy. Threshold energy आपके पास होती है internal energy plus activation energy, ठीक है। <clears throat> चलें हम इस डॉम को थोड़ा, इस ग्राफ को थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। <clears throat> आपके पास नीचे टाइम का ग्राफ है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे टाइम है, वाई एक्सिस पे एनर्जी है, ठीक है। यानी एनर्जी ज़ीरो से यानी ऊपर की तरफ क्या हो रही है, बढ़ रही है, और टाइम राइट साइड की तरफ बढ़ रहा है। सिंपल ये है कि आपके पास रिएक्टेंट्स हैं, रिएक्ट कर रहे हैं एक दूसरे से, तो उनकी एनर्जी उस टाइम पे कुछ ना कुछ थोड़ी ज़्यादा होगी, इंटरनल एनर्जी। यहाँ पे जो है ये इंटरनल एनर्जी है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे मॉलिक्यूल्स रिएक्ट हो रहे हैं, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इफेक्टिव कोलाइड करेंगे, इफेक्टिवली कोलाइड करते करते अपनी एनर्जी को यहाँ तक ले आएंगे, ठीक है। ये ट्रांजिशन स्टेट है, यानी यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स की एनर्जी होती है उसको थ्रेशोल्ड एनर्जी कहा जाता है, ठीक है। <clears throat> अब क्या होगा, जब इफेक्टिवली और कोलाइड करेंगे तो आपके पास डायरेक्ट प्रोडक्ट बन जाएगा, और प्रोडक्ट आपके पास एक स्टेबल सब्सटेंस होता है जिसकी एनर्जी कम होती है, तो इस वजह से प्रोडक्ट की एनर्जी हमेशा रिएक्टेंट से कम ही दिखाई जाती है, ठीक है। तो ऐसे रिएक्शन आपके पास स्लो रिएक्शन होते हैं जिनमें एक्टिवेशन एनर्जी का डोम बहुत ज़्यादा बड़ा बनता है। डोम आपके पास इसको बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत इसका स्लोप थोड़ा ज़्यादा है, <clears throat> ठीक है। इसका मतलब है ये आपके पास स्लो रिएक्शंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये आपके पास डोम को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ऐसे रिएक्शन स्लो रिएक्शन होते हैं जिनका डोम बहुत हाई होता है। इसी तरह आपके पास दूसरा रिएक्शन है, यहाँ पे रिएक्टेंट ये हैं, इनकी एवरेज इंटरनल एनर्जी होगी कोई ना कोई, जब ये रिएक्ट करेंगे एक दूसरे के साथ तो कम ही रिएक्ट करने पे ही डायरेक्ट आपके पास प्रोडक्ट बन जाएगा, यानी थोड़ी ही देर के बाद प्रोडक्ट बन रहे हैं, तो इसका मतलब फास्ट रिएक्शन।
ठीक है, मॉलिक्यूल्स को ट्रैवल कम करना पड़ रहा है। ठीक है, जिसमें ट्रैवल कम करना पड़े वो फास्ट रिएक्शन होगा, जिसमें ट्रैवल ज़्यादा करना पड़े रिएक्शंस को प्रोडक्ट में आने के लिए वो आपके पास स्लो रिएक्शन होगा। सिंपल है। ठीक है, अब दूसरी अगर हम साइंटिफिक टर्म में बात करें तो फास्ट रिएक्शन में क्या हो रहा है कि एक्टिवेशन एनर्जी बहुत कम है। एक्टिवेशन एनर्जी इस डिस्टेंस को बोलते हैं, इस डिफरेंस को बोलते हैं, यानी इस एरो को एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं। तो इस एरो यानी एक्टिवेशन एनर्जी यहाँ पे बहुत कम है, जिसकी वजह से रिएक्टेंट एक दूसरे के साथ इफेक्टिवली कोलाइड करके इस एनर्जी को ओवरकम करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं। ठीक है, बार बार मेरी वीडियो को आप देखेंगे तो आपको इजीली बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि मैं क्या आपको समझाना चाह रहा हूँ कॉन्सेप्ट। ठीक है, अब आपके पास एक एग्जाम्पल नंबर फाइव है बुक की, calculating activation energy. Activation energy को कैलकुलेट करना है आपने। ठीक है, और for a chemical reaction, chemical reaction क्या है आपके पास, सिंपल ए कन्वर्ट हो रहा है बी में। The threshold energy of the reaction is 31 kilo joule per mole. आपके पास जो थ्रेशोल्ड एनर्जी है इस रिएक्शन की वो कितनी है, 31 किलो जूल पर मोल है। ठीक है, the average internal energy of A, A की एवरेज इंटरनल एनर्जी कितनी है, 12 है। ठीक है, calculate the activation energy of A. Activation energy का फॉर्मूला होता है threshold energy minus average internal energy, या थ्रेशोल्ड एनर्जी का फॉर्मूला आप याद रख लें जो आपकी बुक में है। सिंपली थ्रेशोल्ड एनर्जी बराबर होती है एक्टिवेशन एनर्जी और एवरेज इंटरनल एनर्जी के सम के ऊपर। तो जब अगर आपने एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है तो सिंपली आप क्या करें, थ्रेशोल्ड एनर्जी में से एक्टिव एवरेज इंटरनल एनर्जी को माइनस करा दें। ठीक है, और आपके पास एवरेज इंटरनल एनर्जी कितनी है, 12 है, और आपके पास थ्रेशोल्ड एनर्जी कितनी है, 31 है। तो 31 माइनस ट्वेल्व आपके पास 19। तो ये आपकी एक्टिवेशन एनर्जी कितनी आई इस रिएक्शन में, 13, यानी ए की एक्टिवेशन एनर्जी 19 है। जब ए की एनर्जी 19 से बढ़ जाएगी तब आपके प्रोडक्ट बनना यानी बी आपका शुरू हो जाएगा। ठीक है, असल मतलब इस बात का ये है। क्लियर? यहाँ पे हम अपना इस लेक्चर को एंड करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम रेट ऑफ रिएक्शन कैसे डिटरमाइन होता है और वो कौन से फैक्टर्स हैं जिन पे रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है, उसके अलावा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होते हैं उसको हम स्टडी करेंगे। बाकी फर्दर हमारा एक लास्ट रिएक्शन यानी लेक्चर सॉरी फर्दर हमारा एक लास्ट लेक्चर होगा, लेक्चर नंबर फोर इस केमिस्ट्री की बुक का, जिसमें हम चैप्टर नंबर एट की प्रोग्रेस टेस्ट एट को कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।
So if you have any queries related to any topic or any chapter, you can contact us on Gmail ID, or as well as you can contact us on WhatsApp number. And also if you have uh, any queries regarding this video, you can comment in the comment section box and we will answer your queries. Kindly subscribe and like and share our video. Thank you so much. Don't forget to share, like and uh, subscribe our channel. Thank you so much.